Hello everyone, आप सभी का चीज़ी कोड में है, स्वागत है तो आज के स्वीडियो में हम लोग अपना RecyclerView Implement करेंगे जितने भी हमारे notes से उनको एक grid की form में शोग करेंगे तो शुरू करते है हमारे lecture तो लास्ट वीडियो में हमने इस तरीके से code लिखा था तो यह जो मारी repository वाली class है इसको यहाँ पर notes API का access चाहिए तो यहाँ पर हम लोग health का use करेंगे तो इस तरीके से हम लोग इसको access करेंगे private val notes API तो सबसे पहले यहाँ पर एक function implement करते है जो कि हमारे सारे notes access करेगा तो इसको नाम देते हैं get notes तो same वो ही logic लिखेंगे यहाँ पर भी हमें एक live data चाहिए होगा और उसमें हम लोग अपना data set करेंगे यहाँ से हम लोग API request raise करेंगे महाँ से हमारा पस data हैगा उसको हम लोग live data में push करतेंगे तो यहाँ पर मैं एक live data create करता हूँ तो यहाँ पर मैं एक variable define करता हूँ private bell underscore notes live data और यह हमारा mutable type का होगा तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर mutable live data create करेंगे अब इस mutable live data के अंदर हम लोग क्या store करने वाले है तो यहाँ पर हम लोग इना network result store करेंगे तो जितने भी हमारी API response होगे वो हम इस class से handle करेंगे network result तो इस network result पर भी हमारे को एक class pass करने होगी कि हमारे response का type क्या है तो यह जो हमारा get notes वाला function है हमें क्या return करेगा तो यह हमें return करेगा list of note response बहुत हम लोग अपनी note request send करेंगे तो वहाँ से हमें response हाएगा जो कि एक list होगी तो इस तरीके से हमें मैं इसको define करूँगा list of note response अब इस mutable live data के लिए हमें live data expose करना होता है जो कि हमारा publicly accessible होगा तो इस तरीके से हमें एक variable define करूँगा notes live data और यह हमारा live data type का होगा तो इसका data type एकदम same होगा और इस पर यह getter property define करेंगे जो हमारा point करेगा notes live data तो इस तरीके से हमें लोग यह live data create करते है जो कि हमारा publicly accessible होता है मैं लब इसके तरू हमनों को अपना data read करेंगे और जो भी data set करना होगा मुझे वो इस mutable वाले में करूँगा तो यहाँ पर हमना code लिखता हूँ तो सबसे पहले अपनी loading state implement करते है तो यहाँ पर हम लिखता हूँ notes live data dot post value और यहाँ पर हम लोग network result का एक object बनाएंगे dot loading उसके बाद अपनी API को call करेंगे आसे तो यहाँ पर मैं एक response का variable बनाता हूँ और इस notes API के मत से जो कि हमारा एक private variable है यहाँ पर उससे हम लोग यह function call करेंगे get notes तो यहाँ पर आप दिसकते हैं इसके response में list of note response मिलेगा तो इसी का हम लोग use करेंगे यहाँ पर तो इस तरीके से हमारा पस response आजागा जो भी user के against note saved होंगे वो हमारा पस यहाँ पर accessible होंगे अब यह जो API से response आए मारा पस या तो वो error होगा या successful होगा तो उसी तरीके से हमें handling करनी होगी तो यहाँ पर मैं कुछ conditions लगायता हूँ तो यह जो conditions होंगी मेरी यह बिल्कुल इसी कितर होंगी तो इसी code को यहाँ से copy कर लेते हैं और इसको यहाँ पर paste कर देते हैं और इस user response live data की जगह हमें यह notes live data use करना होगा तो इसको यहाँ पर मैं paste कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देसकते हैं बिल्कुल same code है कोई भी difference नहीं है जस live data का difference है तो इसके लिए हम लोग एक general class create कर सकते हैं उसमें यह सारा code move कर सकते हैं तो आप try कर सकते हैं कि इसको आप general class में कैसे convert कर सकते हैं बट अभी लिए इसको ऐसी रहने देते हैं और आगे बढ़ते हैं उसके बाद एक और function create करते हैं यहाँ पर create note के नाम से जिसका हम लोग use करेंगे note को create करने के लिए तो यहाँ पर हमें note request object मिलेगा और इस तरीके से हम लोग यह function define करेंगे similarly update और delete के लिए इसको copy कर लेते हैं और इसको नाम देते हैं delete note और यहाँ पर इसे नाम देंगे update note अब create करने के लिए हमार को note request object मिलेगा क्योंकि जो भी हमें note create करना है वो हमें information pass करनी होगी बढ़ delete note के case में note id पास करनी है कि कौन सा note हमें delete करना है उसकी हमें id चाहिए होगी तो यहाँ पर मैं input में लूँगा note id जो कि हमारी string format में होगी similarly update note के case में हमारी note request तो होगी कि मुझे क्या note update करना है और उसके साथ-साथ मुझे note id भी मिलेगी तो इस तरीके से हमें note id भी add कर लेता हूँ तो यह तीन functions है हमारे यह हमारे create, delete और update के लिए और get के लिए हमने यह function define किया तो एक बार दुबारा से repeat करता हूँ कि हमें क्या होगा यह पे हमने note id लिया है similarly i.us update करना है मुझे तो मुझे एक note id मिलेगी कि इस note को update करना है मुझे और किस चीछ से update करना है तो हम इस note request से update करना है तो इस तरीके से हमारे update Liquid वाफ्ट्शन काम करेगा अब यह तीनो functions जो हमारे यह हमारा को एक status return करेंगे कि हमारा note जो वो successfully create हुआ है या नहीं यह हमारा note जो successfully delete हुआ है या नहीं तो basically हमें एक status return करेंगे तो यहाँ पर हमें एक और live data define करना होगा उसके status के लिए तो यहाँ पर मैं एक और variable define करता हूँ जो कि हमारा status live data होगा तो वही pattern follow करेंगे हम लोग यहाँ पर यहाँ पर एक mutable live data define करेंगे और यहाँ पर भी हमें एक network result मिलेगा क्योंकि हमारी यह network call है और response के लिए यहाँ पर मैं string class का use करूँगा तो string मैंने इसलिए यहाँ पर define किया है कि अगर हमारा successful होगा तो हमारा successful class से यह handle हो जाएगा वहाँ पर कोई error message नहीं होगा अगर हमारा पास error होती है तो हमारा पास एक reason होना चाहिए कि किस वज़े से हमारा पास यह error आई है तो जो message होगा मेरा वो string format में होगा इसलिए आप मैंने string class define करी है तो I hope आपको यह clear हो रहा होगा तो इसी के लिए आप एक public live data बनाते है status live data के नाम से और इसी तरीके से आप एक get a property define कर देंगे status live data तो इस तरीके से जो भी हमारा status होगा जो हमारे इन तीनो calls के लिए हम लोग use करेंगे हम इस live data का use करेंगे तो देखते हैं इसको कैसे use करेंगे तो API कॉल करने से पहले आप अपनी loading state पुश करेंगे जिसे हमारी UI जो है आप हम लोग लोडर शो कर पाए यहां पर मैं status में पुश करूँगा status live data dot post value network result dot loading कि हमारा लोड हो रहा है और यही सेम चीज मुझे इन तीनो functions के अंदर करनी है तो इसको यहां पर paste कर देते हैं तो इस तरही किसा हम लोग अपनी loading state implement करेंगे उसके बाद यहां पर API request raise करते हैं यहां पर मैं एक response को object बनाता हूं और यहां पर notes API के थ्रूप इस function को call करेंगे create note और यहां पर हम यह note request को object भेजना है तो इस तरही किसे हम लोग इसको यहां पर pass कर देंगे अब सेम वही काम करना है यहां पर हमें कि हमार को response को check करना है कि वो successful है या error है यहां पर मैं एक if condition लगाऊंगा response.is successful and response.body is not equal to none तो अगर हमारी API request जो successful हो जाएगी तो हमारी यह वाली if condition execute होगी otherwise यहां पर हम लोग एक else condition लिखेंगे जहां पर हम लोग हमना error handling वाला code लिखेंगे तो यहां पर हमना status live data set कर देता हूं status live data.post value और यहां पर हम लोग set करेंगे network result.success success में हमें आप एक string pass करना है तो यहां पर मैं लिख देता हूं node created और अगर कोई error आता है तो हम इस live data को पताना होगा कि भी यह कोई error आ गया है तो यहां पर हम लोग इस class का use करेंगे network result.error अब यहां पर हमना message pass करना है तो यहां पर मैं अभी के लिए pass कर देता हूं something went wrong तो इस तरीके से हम लोग इस API response को handle करेंगे और यही same काम मुझे इन तीनो endpoints के लिए करना होगा तो इसको मैं एक function में move कर देता हूं यहां पर इसे नाम देता है handle response और यहां से मैं इसको cut कर देता हूं तो इस तरीके से हमारे code refactor हो चुका है अब मुझे यही same function इन दोनों जगा पे भी use करना है अलब delete के लिए हम यही function use करना है और update के लिए भी तो यह जो हमारा note created वाला message है यह हमारा dynamic होना चाहिए तो इसके लिए यहां पर मैं एक parameter add करता हूं message के नाम से जो कि हमारा string format में होगा और इस note created के जगह हम लोग यहां पर इस string message pass करेंगे तो इस तरीके से यह वाला function है अब इन दोनों जगा पर भी use कर पाएंगे तो यहां पर यह मुझे error दे रहा है तो यहां पर मैं message pass कर देता हूं note created क्योंकि हमारा create note वाला function है तो इस तरीके से यहां पर मैंने message pass किया तो इस तरीके से हमारा create note वाला function काम करेगा तो आपको यह clear हो रहा होगा अब देखते हैं delete और update के लिए कैसे implement करेंगे तो यहां पर मैं अपनी API request raise करता हूं well response notes API dot delete note यहां पर हम एक note id pass करनी है तो यहां पर मैं note id pass कर दूँगा और यहां पर भी यह function call कर देंगे handle response dot update note यहां पर हम एक note id pass करनी है और note request यहां पर भी यह function call कर देंगे handle response तो यह response यहां पर पास कर देते हैं और message में आप पास कर देंगे note updated तो इस तरीके से हमारी यह तीनो functions काम करेंगे तो I hope आपको यह clear हो रहा होगा तो इसमें हम लोग भी और भी refactoring कर सकते हैं refactoring कोई limit नहीं है आप जितना चाहें उसको refactor कर सकते हैं पट हमारी conditions के लिए काम करेगा तो आगे बढ़ते हैं और अपना view model implement करते हैं तो यहाँ पे एक नई class create करते हैं note view model के लिए और इसको यहाँ पर मैं इनरेट कराता हूँ view model class है अब यह जो हमारी view model वाली class है इसको repository का access चाहिए क्योंकि हमारा view model जो वो repository से बात करता है repository जो हमारी data source से बात करती है तो यहाँ पर हम लोग हिल्ट का use करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पर मैं इसका constructor define करूँगा और इस तरीके से हम लोग अपनी repository को access करेंगे यहाँ पर note repository और इसको मुझे आप annotate करना होगा hilt view model से तो अब जितने में हमारे CRUD operations है उसके लिए यहाँ पर मैं functions define करूँगा और वो functions जो है वो internally note repository के functions call करेंगे तो यहाँ पर मैं function define करता हूँ get notes के नाम से और इसके अंदर यह note repository का get notes वाला function call करेंगे अब यह मुझे error दे रहा है क्योंकि हमारा suspend function है तो यहाँ पर मैं अपना view model scope का use करूँगा view model scope.launch और इस तरही किसे हम लोग इस function को call करेंगे similarly create update और delete के लिए भी बनाते है तो यहाँ पर मैं function create note के नाम से जिसमें हमें note request मिलेगी यहाँ पर भी एक core routine launch करते है view model scope.launch और simply यह note repository का जो हमारा create note वाला function है इसको call कर देंगे तो इसी को copy कर देते है यह function काम करेगा और यहाँ पर मैं function call करूँगा update note तो update note के लिए हम एक note id पास करनी है तो इस तरही किसे मैं note id और note request पास करते हूँगा और यहाँ पर इसे change कर देते हैं delete notes है तो delete note के लिए हमें note id चाहिए तो यहाँ पर मैं दिख देता हूँ note id जो कि हमारी string format की होगी और similarly य हमारे चार functions है जो हमारे को रूटीन लांच करेंगे और उन को रूटीन के अंदर हम लोगे repository के functions कॉल कर रहे हैं अब यहाँ पर मुझे दो variables ही है जो भी हमारा live data है उसके लिए आप हमें दो variables define करने होंगे जो मैंने यहाँ पर define किया है लब notes live data के लिए एक variable होगा हमारा औ status live data के लिए यहाँ पर मैं एक variable create करता हूँ notes live data के नाम से और इस पर एक getter property define करते हैं जो की point करेगा note repository के इस notes live data को similarly status के लिए भी यही करेंगे status live data इस पर भी एक getter property define करेंगे जो की point करेगा note repository के status live data को यही same का मैंने auth view model में भी किया था तो अगर मैं यहाँ पर अपना auth view model open करता हूँ यहाँ पर दिसकते हैं इस तरी के समने यह repository का access किया था तो I hope आपको यह clear हो रहा होगा किस तरी के समने यह view model create किया है तो अगर आपको इसमें थोड़ा सा doubt है तो आप हमारी पुरानी और इस binding का नाम होगा हमारा fragment main binding तो जो भी हमारा layout होगा उसके corresponding हमारी यह binding class generate हो जाएगी उसी का हम लोग यहाँ पर use करेंगे और यह हमारी नलेबल टाइप की होगी और इसी के corresponding हम लोग यहाँ पर एक और variable define करेंगे जो कि हमारा non null होगा और यहाँ पर इसको non null बना तो इस तरीकिसे हम लोग यह binding object declare करते हैं और यहाँ पर हम लोग इसको initialize करेंगे binding equal to fragment main binding dot inflate तो यहाँ पर हम अपना inflator object pass करना है और यह वाली values pass करना है यहाँ तो इस तरीकिसे हमार को यह binding object मिलेगा और यहाँ से हम लोग इसको return करेंगे binding dot root similarly यहाँ पर हमें on destroy view को भी override करना होगा जिसमें हम लोग यह binding को null set कर देंगे तो जब भी हमें binding implement करनी है तो यह steps हमें कर नहीं है तो अपनी layout file पर चलते हैं और इसका layout define करते हैं तो यहाँ पर इसका layout paste कर देते हैं तो इस तरीकिसे हमारा यह layout है यहाँ पर मैंने constraint layout का use किया तो सबसे पहले हमारा पास यहाँ पर text view आ रहा है जो कि हमारा simple label है जो यहाँ पर यह notes display करेगा उसके बाद यहाँ पर मैंने recycler view define किया है तो अभी हमें इसकी item define करनी है कि इसकी item का layout होगा तो इसको अभी define करते हैं similarly यहाँ पर मैंने spin kit का use किया है loader show करने के लिए और add वाल icon है इस drawable folder पर आप right click करके एक vector asset create कर सकते हैं तो जो भी आपको icon select करना है यहाँ से आप icon select कर पाएंगे और यह आपके drawable folder में add हो जाएगा अब अपनी item का layout define करते हैं तो यहाँ पर मैं alt enter press करता हूँ और यह हमारे एक layout file create करतेगा तो अपनी item का भी code paste कर देते हैं य यहाँ पर मैंने linear layout का use किया जिसके अंदर हमारे पास दो text view है एक title के लिए और description के लिए तो इसी का हम लोग use करेंगे तो यहाँ पर मैंने background color भी use किया है तो यहाँ पर उसको define कर लेते है तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने shape define करिए जिसमें हमने stroke दिया है white color का तो यहाँ अब दिसकते हैं एक white color का stroke आ रहा है हमारे पास और यहाँ पर मैंने corners define किया है 12 dp के तो यह जो हमारे corners है यह हमारे थोड़े से rounded है और background के लिए हमने यहाँ एक grey color define किया है तो इस तरीके से हमारा यह background दिख रहा है तो I hope आपको यह visible होगा तो एक बार दुबारा से repeat कर दे होगी तो यहाँ पर मैंने एक note item define करिया तो इस तरीके समारी item दिखेगी और इस note item के लिए हमने इस background का use किया तो इस तरीके समार पस यह stroke आएंगे और corners आएंगे तो I hope आपको यह clear होगा तो अब आपस main fragment पर चलते हैं तो same ही steps है just repeat कर रहे हैं उनको different screens के लिए तो इस fragment के अंदर हमें view model का access रही है तो यहाँ पर हमने view model के लिए object create करूँगा private valve node view model और यहाँ पर वही fragment extensions का use करेंगे तो इस तरीके से हम लोग अपने view model का object create करेंगे तो इस तरीके से हमार को यह view model का object मिलेगा अब यहाँ पर हम लोग एक method override करेंगे on view created जिसके अंदर हम लोग अ हमार पास यह notes live data है इस पर एक observer set करते हैं यहाँ पर हमें दो चीज़े पास करना है एक हमार को owner pass करना है और एक observer तो यह हमारा fragment है तो यहाँ पर हमारा owner होगा view lifecycle owner और इस तरीके से हम लोग यहाँ पर observer define करेंगे तो जैसे हमारे इस notes live data में कुछ भी change होगा तो हमारा यह observer call ह होगा तो यहाँ पर मैं वही when condition लगाता हूँ यहाँ पर और यहाँ पर हमारा पस network results आएगा तो वह conditions यहाँ पर define करेंगे कि अगर हमारा network result जो है वह success है तो हमारा यह वाला code execute कर दो अगर error है तो हमारा यह वाला code execute कर दो और similarly अगर loading state है तो इस तरीके से हम लोग यहाँ प प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर दिसकते हमारा पास option आ रहा है add remaining branches तो इसका भी हम लोग use कर सकते है तो इस तरीके से हमारा पास यह conditions define हो जाएगी तो यह हमें याद करने की ज़ूरत नहीं है क्योंकि हमारी sealed class है तो वन को पता है कि कौन कौन सी statements होंगी तो इस तरीके कर देंगे यहाँ तो इसको alt enterprise करके import कर लेते हैं similarly जैसे इसमें कुछ change होगा तो हमें अपने loader को hide भी करना होगा यहाँ पर लिखते है binding.progressbar.isvisible और इसको यहाँ पर false set कर देते हैं तो इससे क्या होगा जब हमारी loading state होगी तभी हमारी progress bar visible होगी otherwise वो hidden रहेगी उसके बाद अपने recycler view में data set करता हूँ तो अपना एक adapter define करते हैं यहाँ अब यहाँ पर हम लोग list adapter का use कर रहे हैं तो list adapter हम लोग already discuss कर चुक है तो इसको मैं जाला detail में discuss नहीं करने वाला हूँ इसको यहाँ पर paste कर देते हैं और इसको मैं step by step समझायता हूँ कि यहाँ पर मैंने क्या क कर रहे हैं तो इस तरीके से हम लोग उसका code define करते हैं और यहाँ पर मैंने एक bind function define किया है जो हमारे textview को bind करेगा तो जो भी हमारे पास note आएगा उसका title और description हम लोग इस तरीके से bind करेंगे तो इस तरीके से view holder वाली class है अब list adapter के देर हमें एक defutil भी define करना होता है तो इसकी implementation दी हुई है तो यहाँ पर अब दिसकते हैं हमारे पास दो method जास के अंदर are items the same यहाँ पर मैंने item की id check करी है कि दोनों की id same है या नहीं और content check करने के लिए हमने इन दोनों को compare करा लिया क्योंकि हमारी data class है तो data class के जो two string method होता है वो दोनों की string compare कर देगा और वो य यह बता देगा यह same है या नहीं तो इस तरीके से हमारी एक competitor वाली class काम करेगी और उसको object मैंने आपे pass किया है तो इस तरीके से हमारी यह वाली class काम कर रही है और same इसी तरीके से हमने यह दो functions भी define किया है तो on create view holder के अंदर हमने view holder का object बनाया है जिसमें हमने यह binding पास करी है तो यहाँ पर मैंने पहले हमनी binding inflate करी है तो यह जो हमारी note item binding है यह हमारी यह वाली item है तो इस item के अंदर हमें हमने data set कराना है तो इसके corresponding हमारी view holder की class बनेगी तो उसी काम हमने यहाँ यहाँ यूज किया है सबसे पहले इस binding को inflate कराया और इसकी मज़से हमने आपना view holder क object बनाया है तो यहाँ पर दिसकते हैं हमें binding object चाहिए तो इस तरीके से हमने उसको inflate किया उसको यहाँ पर pass किया है और इस binding की मज़से हम लोग अपने text view को set करा रहे है तो इस तरीके से हमारा यह on create view holder वाला function काम करेगा और उसके बाद इस on bind view holder में हमने इस note को bind करा दिया ह तो इस तरीके से हमारी adapter वाली class है तो यह जितना भी code है यह github पर already committed है तो अब इसका source code जो है वो github पर जाके check कर सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं और अपने main fragment पर ही चलते हैं तो अपने note adapter के लिए आप एक variable create करते हैं और इसको नाम देते हैं adapter और इस on create view के अंदर हम ल अपना recycle view access करता हूं तो इस binding object के नदर हमारा पास यह note list है तो यहां पर आप सकते हैं यह हमारा recycle view है इसका हम लोग use करेंगे और यहां पर यह adapter set करा देगे इसके साथ साथ हमें अपने recycle view में कुछ property set करनी होती है तो यहां पर मैं इसका layout manager set कर देता हूं staggered grid layout manager तो यहां पर वो एक staggered list में आ जाएंगे अब जैसे हमारा यह view create हो जाएगा तो यहांसे हम लोग एक request raise कर देंगे कि जाओ भी हमारे सारे notes ले आओ तो यहां पर हम लोग note view model का use करेंगे note view model dot get notes तो इस तरीके से हम लोग इस function को call करेंगे तो अगर मैं इस पर control click करता हूं तो यह हमारी repository repository को call करेंगा repository हमारे notes लेकर आएगी वह इस live data में set करतेगी और इस live data को हम लोग यहां पर observe कर रहे है तो जो भी data होगा हमारा वह success वाले के अंदर आएगा या error वाले के अंदर observer के success वाले में हमने इस data को set करा दिया तो इस तरीके से आपका recycle view set हो जाएगा तो इसको run करके देखते हैं तो यहां पर हमारी app run हो चुकिया तो मैं एक existing user से login कर देता हूं जिसमें हमारे पास अलड़ी कुछ notes है तो जैसी यह login होगा तो जितने भी notes होंगे यहां पर display हो ज देखें जिससे आपको समझ में आ सके कि मैंने क्या क्या steps follow कि हैं कुछ concepts जो थे वो already covered है उसको मैंने आपे skip कर दिया तो उनके लिए आप पुरानी वीडियो को देख सकते हैं उनका link आपको description में मिल जाएगा तो I hope आपको यह series अच्छी लग रही होगी तो वीडियो अच् सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें अगर आपको कोई suggestion है तो मुझे comments के दुरू बताएं thank you for watching आपका दिन चुबहुत धन्ने में